दोस्तों, भले ही 500 साल पहले गोस्वामी तुलसीदास जी कह के गए थे कि पराधीन सपने सुख नाही, निर्भरता शोषण को जन्म देती है, ये बात सदियों से सिद्ध है, लेकिन हमें समझने के लिए रूस यूक्रेन युद्ध का इंतजार करना पड़ा जो कि अभी चल रहा है। आप स्वयं देख लीजिए, ये है के नाइन वज्र, बहुत ही इंपॉर्टेंट हथियार है। मैदानों में, रेगिस्तानों में, पहाड़ों में, हर जगह युद्ध लड़ने के लिए ये सक्षम है। एल एन टी ने बनाया है, साउथ कोरिया की टेक्नोलॉजी है, ये सब आपको पता है। लेकिन इस इक्विपमेंट का जो फ्यूल पंप है वो रूस से आता है। रूस भाई साहब युद्ध में बिजी है, तो हमें फ्यूल पंप कहाँ से सप्लाई करेंगे? अब भैया अगर फ्यूल पंप नहीं आएगा तो आप बताइए कि ये जो इंजन है कैसे चलेगा, कैसे के नाइन वज्र दुश्मन पर हमला करेगा? अगर जरूरत पड़ गई खुदा ना खास्ता तो कहाँ से जुगाड़ेंगे हम? निर्भर थे तो भैया शोषण हो गया। लेकिन अच्छी बात यह है कि भैया जर्मनी के रक्षा मंत्री भारत आए हुए हैं, तो हम जो है पुरानी गलतियों को सुधार रहे हैं। के नाइन वज्र का जो फ्यूल पंप है वो जर्मनी सप्लाई कर सकता है, इस बात की संभावना है। और भारत ने जर्मनी से ये भी कहा है कि भैया जी हम आपसे डिफेंस इक्विपमेंट खरीदेंगे, स्पेयर पार्ट्स खरीदेंगे, लेकिन आप अपने डिफेंस इक्विपमेंट Pakistan को मत दीजिए। Pakistan को आप एक हाथ से देंगे और Pakistan दूसरे हाथ से वो ट्रांसफर कर देगा चीन के हवाले। चीन फिर उन्हीं से सीख कर नए हथियार बना लेगा, आप बैठे रह जाओगे एक बार बेचकर। तो भैया जी Pakistan छोड़िए, भारत को डिफेंस सप्लाई दीजिए, इससे आपके हथियार स्पेयर पार्ट सुरक्षित रहेंगे, साथ में भारत की रूस के ऊपर निर्भरता खत्म होगी, आपके हित सिद्ध करने में भारत मददगार साबित होगा। साथ में जर्मनी भारतीय कंपनियों के साथ मिलकर छह सबमरीन भी निर्माण कर सकता है। ये काफी लंबे समय से बातचीत चल रही है, जल्दी ये घटनाक्रम कागजों से जमीन पर उतरेगा। इसी बीच भैया जी आप इनको भी देख लो, प्रधानमंत्री बनना है इनको, लेकिन इनके बुलावे पर कांग्रेस के जो शहजादे हैं, कांग्रेस के जो प्रेसिडेंट हैं, डीएमके के प्रेसिडेंट हैं, वो 12 जून को एक जगह बैठने का समय नहीं निकाल पाए। महागठबंधन में गठबंधन कम है, महाप्रधानमंत्री कैंडिडेट ज्यादा हैं, एमपी से ज्यादा, पार्लियामेंट्री कैंडिडेट से ज्यादा यहाँ पर प्राइम मिनिस्टीरियल कैंडिडेट आपको मिल जाएंगे। अब जेडीयू भैया कांग्रेस को दोष दे रहा है कि कांग्रेस के कारण जो है मीटिंग पोस्टपोन करना पड़ रही है, 12 की जगह 22 को हो रही है। हम कह रहे हैं 12, 22, 32 जब करना हो तब कर लो आप। आपने जो कांग्रेस को और तेजस्वी यादव साहब को धोखा दिया है तो बदला तो वो लेंगे। आपको प्रधानमंत्री बना के कांग्रेस अपना भविष्य थोड़ी बर्बाद करेगा। सोनिया मैडम ने कांग्रेस को बर्बाद कर दिया राहुल गांधी के भविष्य को बनाने के लिए। तो भैया आप बताइए वो नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री क्यों बनने देंगी?